हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विपुल और आज मैं आपको बताऊंगा अपनी नई TVS NTORQ के बारे में, इसके Mileage के बारे में और ये कैसे चलती है, किन किन रोड्स में अच्छी तरीके से चलती है। इसका जो Price है 65 to 68,000 के बीच में है। इसकी हाईएस्ट स्पीड बताऊंगा और इसे मोबाइल से कैसे कनेक्ट करना है, तो इस वीडियो में बने रहिए। और सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको आगे आने वाले सारे अपडेट्स मिल सकें। फ्रेंड्स, TVS की Ntorq 125 cc की है। सबसे पहले इसके लुक्स की बात करते हैं। देखिए इसका लुक्स कैसा है। ये इसका फ्रंट लुक है और इसमें आप देख सकते हैं 125 cc की है। ये थोड़ा स्पोर्टी लुक है और इसमें जो है आपका 19 लीटर्स की जो है इसमें स्टोरेज कैपेसिटी है और 3 वाल्व का इंजन है इसका। और जो इसका सीट कवर है वो भी देख सकते हैं, काफ़ी सॉफ्ट है और लॉन्ग ड्राइव के लिए काफ़ी अच्छा है। डिस्क ब्रेक्स हैं इसमें फ्रंट में, इसमें कैसे भी कंट्रोल कर सकते हो किसी भी स्पीड में अपनी स्कूटी को। इसके टायर्स देख सकते हो, बाकी स्कूटी से काफ़ी मोटे हैं, 12 इंचेस के टायर हैं, तो कंफर्टेबल रहेंगे किसी भी रास्ते में, बहुत ही अच्छे टायर हैं। इसमें पूरा ही डिजिटल मीटर दिया हुआ है, आप इसमें चेक कर सकते हैं। अब ये मैंने इसे स्टार्ट किया है अभी, आप इसमें देख सकते हैं ये स्पीड आ रहा है जो 0 है ऊपर, ये 633 किलोमीटर टोटल चल चुकी है हमारी स्कूटी। और इसमें एक साइड में टाइम आ रहा है, तो सारी अच्छी चीज़ें हैं इसमें। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे कनेक्ट करना है। तो आप लॉन्ग प्रेस करेंगे मोड बटन को थोड़ी देर तक, एक नीचे की तरफ मोड बटन है उसे लॉन्ग प्रेस करेंगे, फिर आपका लिखा आ जाएगा कि TVS जो है आपकी BT pair mode में चली गई है। अब आप मोबाइल में एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ब्लूटूथ अपने आप ओपन हो जाएगा और मोबाइल डेटा को ऑन रखिएगा। उसके बाद एक पेयर का ऑप्शन आएगा, पेयर में क्लिक करेंगे और आपकी स्कूटी जो है आपके मोबाइल से कनेक्ट हो जाएगी। इसमें आप अगर प्रेस करेंगे तो आपको बताएगा कि आपका लास्ट में स्कूटी आपने कहाँ पार्क करी थी। इसमें जाके अब आप सेट कर सकते हैं कि आपको नेविगेशन, GPS navigation की कौन सी जगह जाना है। मैं अभी इसमें एक हॉस्पिटल का नेविगेशन डाल रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने इसमें हॉस्पिटल का नाम लिख दिया है। अब यहाँ पे ये आ गया है नेविगेशन असिस्ट ऑन। अब इसमें ये बताएगा कि मुझे कैसे कैसे जाना है, कहाँ कहाँ पे टर्न लेना है और कैसे कैसे टर्न लेना है। तो देखिए इसमें अभी आ रहा है नेविगेशन आ गया है टर्न राइट, तो इसमें टर्न राइट लिखा आ गया है कि मुझे यहाँ से राइट लेना है, तो नेविगेशन भी बताएगा। और ये काफ़ी अच्छा फीचर है। और जब भी कोई कॉल करेगा तो इसमें ये कॉल भी बताएगा कि कॉल फ्रॉम, जैसे मेरे को कॉल आ रहा है तो लिखा आ रहा है कॉल फ्रॉम सचिन भाई। इसी तरीके से आपको कोई कॉल आएगा तो ये इसी तरीके से नेविगेट करेगा।
फ्रेंड्स, अब बात करेंगे इसकी स्पीड के बारे में कि मेरे को जहाँ तक खाली रोड्स मिली हैं कि ये कितनी की स्पीड में चल सकती है, कितनी स्पीड है इसकी, तो ये मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये काफ़ी स्मूथ चलती है इस स्पीड में भी, क्योंकि इसका पिकअप बहुत अच्छा है बाइक का। इसे कम अगर रास्ता भी थोड़ा कम है तो पिकअप बहुत ही गजब का पिकअप है, काफ़ी कंफर्टेबल है इतनी स्पीड में भी। तो आप देख सकते हैं ये हाईएस्ट कितनी स्पीड में चल रही है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Highest मैंने अभी इसे 95 से 96 की ही स्पीड में चलाया है। अब बात करेंगे कि कैसे कैसे रास्तों में ये चलाने में कंफर्टेबल है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कैसा रास्ता है और काफ़ी कंफर्टेबल है इसे चलाना, क्योंकि इसके टायर्स जो हैं 12 इंचेस के हैं, तो इस वजह से काफ़ी कंफर्टेबल रहता है राइड। और इसके शॉकर्स भी बहुत अच्छे हैं, पिकअप काफ़ी अच्छा है, तो अगर आप कहीं फंस भी जाते हैं तो बहुत ही ईजिली ये बाइक वहाँ से निकल जाती है, जो हमारी स्कूटी है। तो आप देख सकते हैं कि कैसा रास्ता है। ये वज़ीराबाद का एरिया है दोस्तों, आपने देखा होगा वहाँ पे एक पलटून पुल है, उसके ऊपर से Delhi में है ये। तो आप देख सकते हैं काफ़ी कंफर्टेबल है जो राइड है इस। तो दोस्तों अभी तक जो ये बाइक है मेरे को एवरेज दे रही है 40 to 45 kilometre पर लीटर का एवरेज दे रही है और काफ़ी ही अच्छी है और मैं पूरा सेटिस्फाइड हूँ इससे। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब बटन प्रेस करना मत भूलिएगा।